दोस्तों, शादी से पहले हम कई तरह की प्लानिंग और एडजस्टमेंट करते हैं। हम कुंडलियाँ मिलाते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि लड़का लड़की के गुण मिल रहे हैं या नहीं, लेकिन हम उन मेडिकल चीज़ों को पूरी तरह से नज़रअंदाज कर देते हैं जो हमारे और होने वाले पार्टनर के भविष्य के लिए बेहद ज़रूरी है। जी हाँ, इन्हीं में से एक चीज़ है अपने पार्टनर का ब्लड टाइप जानना, क्योंकि इसका सीधा संबंध आपके होने वाले बच्चे से है। दोस्तों, आपको अपने पार्टनर के एबीओ और आरएच ब्लड टाइप के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए, जहां एबीओ का मतलब अलग-अलग ब्लड ग्रुप यानी ए, बी, ओ और एबी से है। वहीं आरएच एक ऐसा कंपाउंड है जो आपके रेड blood cells में मौजूद हो भी सकता है और नहीं भी। जिन लोगों में आरएच कंपाउंड होता है उसे आरएच पॉजिटिव कहते हैं, जबकि जिनमें नहीं होता है उन्हें आरएच निगेटिव कहा जाता है। दोस्तों, Rh factor एक इनहेरिटेड प्रोटीन है, इसलिए आरएच निगेटिव या आरएच पॉजिटिव होना आपके पेरेंट्स द्वारा निर्धारित किया जाता है। दोस्तों, ऐसा जरूरी नहीं है कि आपका और आपके पार्टनर का ब्लड ग्रुप सेम है तो आपकी शादीशुदा जिंदगी में किसी तरह की कोई समस्या हो। आरएच पॉजिटिव या निगेटिव होना आमतौर पर आपके हेल्थ को इफेक्ट नहीं करता, लेकिन हाँ, यह आपके प्रेग्नेंसी को जरूर इफेक्ट कर सकता है। दोस्तों, कुछ cases में यदि महिलाओं का ब्लड ग्रुप आरएच निगेटिव है और पति का आरएच पॉजिटिव है तो विशेष रूप से पहली प्रेग्नेंसी के बाद कुछ समस्या हो सकती है। यदि मां आरएच निगेटिव है और बच्चा आरएच पॉजिटिव है तो Rh factor चिंता का विषय हो सकता है। एक आरएच पॉजिटिव बच्चे की blood cells अपनी आरएच निगेटिव मां के ब्लड स्ट्रीम को पार कर मदर के immune response को ट्रिगर कर सकता है। बच्चे के Rh पॉजिटिव RBC पर हमला करने के लिए मां का शरीर एंटीबॉडी बना सकता है और अगली प्रेग्नेंसी में ये एंटीबॉडीज मां के शरीर से बच्चे में पास हो सकती है और उसके blood cells को नष्ट कर सकती है, जिससे बच्चे के विकास में बाधा आ सकती है और उसके जान को खतरा भी हो सकता है। Rh incompatibility की वजह से आपके बच्चे में एक गंभीर प्रकार का एनीमिया हो सकता है। दोस्तों, माँ का ब्लड और बच्चे का ब्लड आमतौर पर प्रेग्नेंसी के दौरान मिक्स नहीं होता, पर बच्चे के ब्लड और माँ का ब्लड की न्यूनतम मात्रा डिलीवरी के दौरान एक दूसरे के संपर्क में आ सकती है, जिसके कारण ये एंटीबॉडी पहली प्रेग्नेंसी के दौरान तो आरएच पॉजिटिव बच्चे को हार्म नहीं करेगा, लेकिन अगर फिर से दूसरी प्रेग्नेंसी होती है और एक और बच्चा आरएच पॉजिटिव होता है तो ये एंटीबॉडी आपके बच्चे को हार्म पहुंचा सकता है। दोस्तों, आइए अब ये जानते हैं कि rh incompatibility का इलाज कैसे किया जाता है। दोस्तों, यदि एक प्रेग्नेंट वुमेन में rh incompatibility होती है तो डॉक्टर द्वारा उसे उसके पहली प्रेग्नेंसी के दौरान दो आरएच इम्यून ग्लोबुलिन शॉट दिया जाता है। पहला शॉट प्रेग्नेंसी के 28वें सप्ताह के आसपास दिया जाता है, जबकि दूसरा शॉट बच्चे के जन्म होने के बहत्तर घंटे के भीतर ही दिया जाता है। दोस्तों, यह आरएच इम्यून ग्लोबुलिन वैक्सीन की तरह काम करता है और यह मां के शरीर को कोई भी आरएच एंटीबॉडी बनाने से रोकता है। दोस्तों, यदि एक फीमेल में पहले से ही आरएच एंटीबॉडी विकसित हो चुकी है तो उसकी प्रेग्नेंसी को क्लोजली वॉच किया जाता है ताकि इस एंटीबॉडी का लेवल बहुत अधिक ना पहुंचे। रेयर केसेस में यदि यह Rh incompatibility सीवियर है तो बच्चे को जन्म से पहले या डिलीवरी के बाद विशेष ब्लड ट्रांसफ्यूजन किया जाता है, जिसे एक्सचेंज ट्रांसफ्यूजन कहते हैं।
यह एक्सचेंज ट्रांसफ्यूजन बच्चे के ब्लड को आरएच निगेटिव ब्लड से बदल देता है। यह आरबीसी के लेवल को स्टेबलाइज करता है और पहले से ही बच्चे के ब्लड स्ट्रीम में आरएच एंटीबॉडी से होने वाले नुकसान को कम करता है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में दी गई सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। दोस्तों, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें।